हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE, Madhyapradesh के number one channel for daily current affair की इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश वीकली करंट अफेयर यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में। दोस्तों इसमें हम चर्चा करेंगे एक से दस सितंबर के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए हैं उनके बारे में। ये वीडियो आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने चालीस से ज़्यादा क्वेश्चन लिए हैं। दोस्तों ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। तो बिना समय गवाए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। फर्स्ट क्वेश्चन है, Tenzing Norgay national adventure award 2019 का अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये है तका तमुत। तका तमुत को Tenzing Norgay national adventure award 2019 दिया गया है। दोस्तों ये अरुणाचल प्रदेश के रहने वाले हैं। आपको बताएं 2018 में इन्होंने माउंट एवरेस्ट भी फतेह किया था। एक और इंपॉर्टेंट वर्क इनने किया था वो है जून 2019 में इनकी टीम ने ए एन थर्टी टू में हादसे में शिकार वायुसैनिक को ढूंढ निकाला था और ये काम किया था तका तमुत की टीम ने, तो इस कारण इन्हें यह Tenzing Norgay national adventure award 2019 दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश मेट्रो रेल किन शहरों में बनाई जाएगी? तो ये है इंदौर और ग्वालियर। इन दोनों शहरों में मध्यप्रदेश में मेट्रो रेल बनाई जाएगी और इन दोनों शहरों को मेट्रो प्रोजेक्ट के तहत जोड़ा गया है। दोस्तों आपको बता दें मध्यप्रदेश मेट्रो रेल का नया नाम रखा गया है Madhyapradesh metro rail corporation limited. बात आई है इंदौर और भोपाल की, तो आपको मैप में इन दोनों के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में चर्चा है। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे भोपाल की। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है भोपाल की, ये लोकेशन भोपाल की है ब्रॉड तरीके से। बात करते हैं इसके सबसे पहले फैक्ट की, तो मध्यप्रदेश का झीलों और पहाड़ों का शहर है। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व, आपदा प्रबंधन संस्थान और बनबहार नेशनल पार्क भोपाल में ही है। 1960 में ब्रिटेन की सहायता से भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स की स्थापना भी भोपाल में ही की गई थी। देश का प्रथम मॉडल ब्लड बैंक भी भोपाल में बनाया गया है। विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भी भोपाल में ही लगाया गया है। चार्ल्स कोरिया द्वारा भारत भवन बनाया गया है भोपाल में। भारत की सबसे बड़ी मस्जिद ताजुल मस्जिद भोपाल में ही स्थित है। प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क और इंदिरा गांधी मानव संग्रहालय उन्नीस सौ पचासी में बनाया गया था। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में हमने चर्चा की भोपाल के। आइए अब बात करते हैं इंदौर के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है इंदौर की लोकेशन। इंदौर के इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करें तो मध्यप्रदेश की आर्थिक राजधानी और मिनी मुंबई के नाम से इसे जाना जाता है। मध्यप्रदेश की मौसम वेधशाला और सोयाबीन अनुसंधान केंद्र भी इंदौर में ही स्थित है। लेजर किरण परमाणु ऊर्जा संस्थान भी इंदौर में ही बनाया गया है। मध्यप्रदेश राज्य आयोग और वित्त आयोग का कार्यालय भी इंदौर में ही स्थित है। भीमराव अंबेडकर की जन्मस्थली जो महू है वह इंदौर जिले में ही स्थित है और सर्वप्रथम पुलिस कमिश्नर प्रणाली भी इंदौर में ही लागू की गई थी मध्यप्रदेश में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, हमने बात की इंदौर की। दोस्तों यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है, आपको ये याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 में परमाणु उद्योग की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? तो पचहत्तरवीं वर्षगांठ परमाणु उद्योग की 2020 में मनाई गई है। दोस्तों आपको बता दें 2020 में रूस के द्वारा कुछ खुलासे किए गए हैं उनके बारे में। तो पहला खुलासा किया गया रूस के द्वारा कि 1961 में रूस का परमाणु परीक्षण किया था, जो अब तक का सबसे ताकतवर हाइड्रोजन बम था। हिरोशिमा पर यूएस के द्वारा 1945 में 4400 किलो वजनी बम गिराया था और ये जो रूस के द्वारा बनाया गया था 1961 में, यह इससे 3333 गुना ताकतवर था। आप अंदाजा नहीं लगा सकते इसकी ताकत कितनी होगी। और दोस्तों इसका जो नाम है वह जार था, जेड ए आर इसका नाम था। पैंसठ किलोमीटर ऊंचाई तक आग और 800 किलोमीटर तक इसकी राख नजर आई थी। तो ये बहुत ही ताकतवर हाइड्रोजन बम बनाया था 1961 में रूस के द्वारा, जिसका हाल ही में खुलासा किया है 2020 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में आयुष्मान भारत निरामयम योजना ने कितने वर्ष पूरे किए हैं? तो इस योजना ने मध्यप्रदेश में पूरे दो वर्ष पूरे कर लिए हैं। दोस्तों आइए आयुष्मान भारत निरामयम योजना की कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं। तो इस योजना के तहत पांच लाख रुपए प्रत्येक चिन्हित परिवार को स्वास्थ्य सहायता दी जाएगी। एक दशमलव चार पांच करोड़ गोल्डन कार्ड हितग्राहियों को दिए गए हैं आयुष्मान भारत निरामयम योजना के तहत। छह सौ बावन अस्पतालों से संबंध किया गया है, यानी आपके जो शहर में या एक जिले में एक अस्पताल या एक से ज्यादा भी अस्पताल जोड़े गए हैं आयुष्मान भारत के तहत। और मध्यप्रदेश में कुल छह सौ बावन अस्पतालों को जोड़ा गया है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे आयुष्मान भारत योजना के अंतर्गत, आपको याद रखना है। इस योजना में मध्यप्रदेश में दो वर्ष पूरे किए हैं हाल ही में। दोस्तों बात आई है मध्यप्रदेश की, तो आइए मध्यप्रदेश के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे ये है लोकेशन मध्यप्रदेश की इंडिया के मैप में। सबसे पहले बात करते हैं इसके फॉर्मेशन यानी गठन की। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसका गठन किया गया था। राजधानी भोपाल है। राज्यपाल अभी हाल ही में दोस्तों लालजी टंडन का निधन हो चुका है, जिनकी जगह आनंदीबेन पटेल मध्यप्रदेश की कार्यकारी राज्यपाल हैं। ये दोस्तों मैं हटा दूंगा अभी, आपको पीडीएफ में ये नहीं मिलेगा। बात करते हैं यहाँ के मुख्यमंत्री की, तो शिवराज सिंह चौहान भाजपा से मुख्यमंत्री हैं। विधानमंडल की कुल 230 सीटें हैं, राज्यसभा की 11 और लोकसभा की कुल 29 सीटें हैं मध्यप्रदेश में। दोस्तों ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मध्यप्रदेश के बारे में याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया की सबसे लंबी पक्की सिंचाई नहर किस नदी पर बनाई गई है? तो यह है नर्मदा नदी पर दुनिया की सबसे लंबी पक्की सिंचाई की नहर बनाई गई है। दोस्तों इंग्लिश में कहा जाए तो the world longest paved irrigation canal is built on which river? तो यह नर्मदा नदी। आइए इस पक्की सिंचाई योजना जो सिंचाई नहर है इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। तो इसकी जो लंबाई है वह चार सौ अंठावन किलोमीटर है और यह गुजरात की लाइफलाइन कही जाती है, क्योंकि ये जो नहर है यह गुजरात में ही बनाई गई है और ये जो जिस बांध से निकली है वह सरदार सरोवर बांध है। तो आपको याद रखना है इस नहर के बारे में। दोस्तों बात आई है नर्मदा नदी की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट नर्मदा नदी के बारे में बताते हैं। दोस्तों इसे रेवा के नाम से भी जाना जाता है। भारत की पांचवी सबसे बड़ी नदी है।
बात करते हैं किन किन राज्यों से गुजरती है, तो मध्यप्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात, इन तीनों राज्यों से होकर गुजरती है। इसमें जो बाईं तरफ से है जो नदियां मिलती हैं या उपनदियां हैं तो उनके बारे में चर्चा करते हैं। तो बनवार, बंजर, शेर, दूधी, शक्कर, तवा, गंजाल, कुंदी, देव और गोई, ये बाईं तरफ से मिलने वाली नदियां हैं। वहीं दाईं तरफ से जो मिलती हैं वह हैं हिरन, तेंदोली, वरना, चंद्रशेखर, कानर, मान, ऊटी और हथनी, ये दाईं तरफ से नर्मदा नदी में मिलने वाली नदियां हैं। बात करते हैं इसके जो इसके किनारे पर बसे शहर हैं तो वह है अमरकंटक, डिंडोरी, मंडला, जबलपुर, होशंगाबाद, महेश्वर, बड़वानी, झाबुआ, ओमकारेश्वर, खंडवा, बड़ौदा, धर्मपुरी और भरूच। ये कुछ शहर हैं जो नर्मदा नदी के तट पर स्थित हैं। वहीं बात की जाए यहाँ इसका जो ओरिजिन स्थल है या जहाँ से यह शुरुआत होती है तो वह है अनूपपुर, जो मध्यप्रदेश में स्थित है। और इसकी जो कुल लंबाई है वह है 1312 किलोमीटर, तो आपको इतना याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एएसआई के क्षेत्रों में कितने नए क्षेत्र शामिल किए गए हैं? तो कुल सात नए क्षेत्रों को ASI archaeological survey of India के क्षेत्रों में शामिल किए गए हैं। ये सात कौन कौन से हैं तो आपको बता दें, त्रिची, रायगंज, राजकोट, जबलपुर, हम्पी, झांसी और मेरठ, इन शहरों को एएसआई के द्वारा नए क्षेत्रों में शामिल किया गया है। दोस्तों बात आई है एएसआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एएसआई का full form archaeological survey of India होता है। इसकी स्थापना अठारह सौ इकसठ में अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा की गई थी। हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और जो डायरेक्टर हैं वह वी विद्यावती हैं। तो आपको इतना आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के बारे में याद रखना है, जिसे हम एएसआई के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस का प्रबंधन बंद प्रकाशन बंद किया गया, यह कौन प्रकाशित करता था? तो यह है वर्ल्ड बैंक। वर्ल्ड बैंक के द्वारा इस जो ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की इंडेक्स है वह बंद की गई है। और ये बंद क्यों की गई है? क्योंकि कुछ रिपोर्ट्स में डेटा में बदलाव और गलत डेटा दिया गया था 2018-2019 में, तो इस कारण इस लिस्ट को बंद किया गया है। दोस्तों अगर इस लिस्ट में बात की जाए तो भारत तिरसठवें स्थान पर था और पहले स्थान पर बात की जाए तो न्यूजीलैंड इस लिस्ट में पहले स्थान पर था, लेकिन अब ये 2020 में बंद की गई है। बात करते हैं वर्ल्ड बैंक की, तो आपको बता दें वर्ल्ड बैंक का फॉर्मेशन जुलाई 1944 में किया गया था। इसका जो मोटो है वह है working for a world free of poverty. इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है और प्रेसिडेंट है डेविड मालपास। तो इतना आपको वर्ल्ड बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खेल विभाग द्वारा कितने विक्रम अवार्ड दिए गए हैं? तो टोटल टेन यानी दस खेल अवार्ड विक्रम अवार्ड दिए गए हैं खेल विभाग के द्वारा। ये कौन कौन सी हैं तो आपको बता दें, राजेश्वरी कुशराम, मुस्कान किरार, चिंकी यादव, पूजा पारखे, करिश्मा यादव, जानकी बाई, अद्वैत पागे, जय वीणा, चंद्रकांत हरडे और फराज खान। दोस्तों ये नाम आपको याद नहीं है, आपके एग्जाम के लिए इंपोर्टेंट बिल्कुल नहीं है, लेकिन खास बात यह है कि इस बार विक्रम अवार्ड में छह महिलाएं चुनी गई हैं, तो आपको ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फसल बीमा का नया मॉडल कौन सा राज्य लाया है? तो हमारा मध्यप्रदेश फसल बीमा का नया मॉडल लाया है। दोस्तों आपको बता दें, इससे पहले महाराष्ट्र भी इसी प्रकार का मॉडल लेकर आया है। इस मॉडल में क्या क्या है तो आपको बता दें, 2021 और 22 में मध्यप्रदेश ट्रस्ट बनाकर खुद ही किसानों का बीमा करेगा। जो बीमा हाल ही में बैंक करते थे वह बीमा मध्यप्रदेश सरकार खुद ही करेगी 2021 और 22 के बाद से। बीमा कंपनी द्वारा सरकार द्वारा जमा किए जाने वाले प्रीमियम का 110% ही क्लेम कर देगी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आपको याद रखना है फसल बीमा के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शिंजो अबे ने इस्तीफा दिया है, ये किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो ये जापान के प्रधानमंत्री थे। दोस्तों आपको बता दें, सेहत खराब के चलते इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया है। दोस्तों बात आई है जापान की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में बात बता दें। दोस्तों आप देख पा रहे होंगे ये है जापान का मैप, यहाँ की जो राजधानी वह टोक्यो है, सम्राट है नारुहितो। दोस्तों अभी तक यहाँ के प्रधानमंत्री नहीं चुने गए हैं शिंजो आबे के बाद, और यहाँ की जो मुद्रा है वह जापानी येन है। अब बात करती है जापान और भारत के बीच जो युद्ध अभ्यास होते हैं या डिफेंस एक्सरसाइज होती है उनके बारे में। तो पहली है धर्म गार्डियन, ये भारत और जापान के बीच होने वाली डिफेंस एक्सरसाइज है। इसके बाद है शक्ति, शक्ति भी भारत और जापान के बीच की जाती है। सिंधु और सुदर्शन, ये दोनों एक्सरसाइज भी भारत और जापान के बीच की जाती हैं। इसके अलावा एक है S H I N Y D U, इसे सिंधु भी कहा जाता है, इसे मैत्री भी कहा जाता है, और ये एक्सरसाइज भारत और जापान के बीच की जाती है। तो ये कुछ एक्सरसाइज थी, आपको याद रखना है जापान के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली सबसे युवा लेखिका कौन है? तो मारिके लुकास, ये अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीतने वाली पहली और सबसे युवा लेखिका हैं। दोस्तों बात आई है बुकर प्राइज की, तो आपको इसके बारे में बता दें, यह प्राइज पब्लिश किया जाता है नो, नोवेल इन इंग्लिश में, यानी जो भी इंग्लिश में नोवेल पब्लिश करता है उनके लिए यह अवार्ड दिया जाता है। दोस्तों यह अवार्ड इंग्लैंड और आयरलैंड से प्रकाशित किया जाता है। दोस्तों इसका जो पहला अवार्ड है वह उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था और फर्स्ट भारतीय थे, उनका नाम था वी एस नायपॉल उन्नीस सौ इकहत्तर में इन्हें बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और 2020 में मारिंके लुकास को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और ये सबसे युवा लेखिका हैं। तो आपको इतना इस अवार्ड के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सी पत्रिका बंद की गई है? तो ये है नंदन पत्रिका, हाल ही में बंद की गई है मध्यप्रदेश में। दोस्तों उन्नीस सौ चौसठ में जवाहरलाल नेहरू की स्मृति में यह शुरू की गई थी। पौराणिक परिकथाओं पर कहानियां दी जाती थी इस नंदन पत्रिका में, जो हाल ही में बंद की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको पता होगा हॉकी के जादूगर ध्यानचंद के जन्म स्थल जन्म दिवस पर यह राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। दोस्तों इसकी शुरुआत 2012 से की गई थी। तो इतना आपको इस राष्ट्रीय खेल दिवस के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में आरटीओ कार्यालय के परिवहन मित्र सुविधा लॉन्च की गई है? तो यह है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश में आरटीओ कार्यालयों में परिवहन मित्र सुविधा लॉन्च की गई है। इसके द्वारा क्या क्या होगा? तो आरटीओ ऐप विकसित किया जाएगा, महिला, बुजुर्ग और दिव्यांगों के लिए विशेष डेस्क डेस्क की व्यवस्था की गई है। तो दोस्तों जो भी मध्यप्रदेश के आरटीओ कार्यालय होंगे उनमें ये सुविधाएं हाल ही में परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के द्वारा शुरू की गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिटी ऑफ वैक्सीन के नाम से किसे जाना जाता है? तो ये है हैदराबाद। हैदराबाद को सिटी ऑफ वैक्सीन के नाम से जाना जाता है। जीनोम वैली फार्मा सेंटर भी यहीं पर स्थित है। दोस्तों 15,000 वैज्ञानिक दिन रात काम करते हैं जीनोम वैली में, तो ये सिटी ऑफ वैक्सीन के नाम से हैदराबाद को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस संस्था को राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया गया है? तो दोस्तों ये है लक्ष्य इंस्टीट्यूट और आर्मी इंस्टीट्यूट, ये दोनों इंस्टीट्यूट पुणे की हैं और इन्हें 2020 में राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों जैसा कि आपको पता है, राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 29 अगस्त को दिए जाते हैं जब खिलाड़ी, हॉकी के खिलाड़ी ध्यानचंद का जन्मदिन होता है। दोस्तों 2012 से इसकी शुरुआत की गई थी। आइए बात करते हैं 2020 में राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड किन किन व्यक्तियों को दिए गए हैं। तो टोटल 5 व्यक्तियों को राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है, जिनमें है रोहित शर्मा जो क्रिकेटर हैं, रानी रामपाल जो हॉकी प्लेयर हैं, मरियप्पन थंगावेलु जो पैरा खिलाड़ी हैं भारत के, विनेश फोगट जो रेसलर हैं और मणिका बत्रा जो टेबल टेनिस प्लेयर हैं। इन 5 लोगों को राष्ट्रीय राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड दिया गया है। दोस्तों इसके अलावा जो खेल रत्न की राशि है वह भी बढ़ाई गई है। 7 कैटेगरियों में से 5 में राशि बढ़ाई गई है। खेल रत्न की जो पहली राशि दी जाती है वह 7 लाख रुपए थी, जो अब बढ़ाकर 25 लाख रुपए कर दी गई है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे, आपको याद रखना है राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के बारे में। और ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हर एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कापकाज 2020 युद्ध अभ्यास में कौन सा देश शामिल नहीं होगा? तो ये हमारा भारत। हमारा भारत कापकाज 2020 युद्ध अभ्यास में शामिल नहीं होगा। दोस्तों ये युद्ध अभ्यास रूस में आयोजित किया जाना था। एससीओ कंट्री के साथ साथ 20 देश और शामिल होने वाले थे इस युद्ध अभ्यास में, जिसमें रूस, चाइना, पाकिस्तान और इसके अलावा टर्की जो भारत के प्रखर विरोधी हैं, ये कापकाज 2020 में शामिल होने वाले थे। दोस्तों इसका जो हाल ही में बायकॉट किया है वह भारत ने किया है। तो आपको याद रखना है कापकाज 2020 से भारत ने बायकॉट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चाडविक बोसमैन का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये अभिनेता थे, आपको याद रखना है। इनका 43 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। अब दोस्तों आपको बता दें, इन्होंने मार्वल की मूवीज में जो ब्लैक पैंथर थी उसमें हीरो का यानी मुख्य किरदार निभाया था। तो आपको याद रखना है चाडविक बोसमैन का हाल ही में निधन हुआ है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा पुस्तक का विमोचन हाल ही में किसने किया है? तो दोस्तों इस पुस्तक का विमोचन एम एम नरवणे के द्वारा किया गया है। आपको पता होगा एम एम नरवणे, नरवणे भारतीय थल सेना के अध्यक्ष हैं और ये 28वें अध्यक्ष हैं भारतीय थल सेना यानी इंडियन आर्मी के। आपको पता है उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत पाक युद्ध में रणनीतिकार मानेकशॉ की श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए यह पुस्तक राष्ट्रीय सुरक्षा पुस्तक का विमोचन किया गया है एम एम नरवणे के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूचर स्टोर्स को हाल ही में किसने खरीदा है? तो आर आई एल यानी रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड के द्वारा फ्यूचर स्टोर्स को खरीदा गया है। दोस्तों 24,713 करोड़ रुपए में इसे खरीदा गया है। इसमें जो फ्यूचर स्टोर्स है इसमें बिग बाजार जैसी कंपनियां शामिल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 में मोस्ट डिजायरेबल इंडियन वुमन किसे चुना गया है? तो दिशा पटानी को। दिशा पटानी को 2019 में मोस्ट डिजायरेबल इंडियन वुमन चुना गया है। दोस्तों ये जो रैंकिंग है वह 2020 में आई है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाती है। मोस्ट डिजायरेबल इंडियन वुमन ये बनी है दिशा पटानी। दोस्तों एम एस धोनी मूवी है, इन्होंने किरदार निभाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने छठवीं सूची में शामिल होने के लिए विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया है? तो ये है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश के द्वारा छठी सूची में शामिल होने के लिए अपनी विधानसभा में प्रस्ताव पारित किया गया है। दोस्तों ये छठी सूची में क्या है आपको इसके बारे में बता दें पहले तो छठी सूची में मेघालय, असम, त्रिपुरा और मिजोरम ये चार राज्य शामिल हैं, जिसमें जनजातीय क्षेत्रों में प्रशासन के बारे में उपबंध बताए गए हैं। यानी छठी सूची में इन चार राज्यों को शामिल किया गया है और जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध दिए गए हैं और इसी छठी सूची में शामिल होने के लिए अरुणाचल प्रदेश ने प्रस्ताव पारित किया है। बात आई है अरुणाचल प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बताते हैं। दोस्तों मैप में हम लोकेशन देख पा रहे हैं अरुणाचल प्रदेश की। दोस्तों ये भारत का सबसे ईस्टर्न राज्य है। बात करते हैं इसकी स्थापना या एस्टेब्लिशमेंट की, तो 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी को अरुणाचल प्रदेश की स्थापना की गई थी। ईटानगर यहाँ की राजधानी है। यहाँ के राज्यपाल बी डी मिश्रा हैं, मुख्यमंत्री पेमा खांडू हैं और यहाँ का जो राज्य पक्षी है वह हॉर्नबिल है। यहाँ का जो राज्य फूल है वह फॉक्स फॉक्सटेल ऑर्किड है और यहाँ का जो वृक्ष है वह हॉलेंग है, यानी राज्य वृक्ष हॉलेंग है। तो इतना आपको अरुणाचल प्रदेश के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रणब मुखर्जी का निधन हुआ, इन्हें किस अवार्ड से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों 2019 में प्रणब मुखर्जी को, जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति थे और ये भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे, इन्हें 2019 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। दोस्तों प्रणब मुखर्जी के बारे में कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले इनका जन्म 11 दिसंबर 1935 को हुआ था और इनकी जो मृत्यु है वह 31 अगस्त 2020 को हुई। इन्हें इनका उपनाम trouble shooter man of all seasons कहा जाता था। ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। प्रणब मुखर्जी को ट्रबल शूटर और मैन ऑफ ऑल सीजन कहा जाता था। यह भारत के तेरहवें राष्ट्रपति थे। 2012 में यह भारत के राष्ट्रपति बने थे। तो आपको इतना इनके बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिंत्रा की नई ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो कियारा आडवाणी को मिंत्रा की नई ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है? तो ये है राजीव कुमार। राजीव कुमार को नया चुनाव आयुक्त बनाया गया है। दोस्तों ये पूर्व वित्त सचिव भी रह चुकी है। आइए बात करते हैं चुनाव आयुक्त की। तो आपको बता दें इससे पहले अशोक लवासा को चुनाव आयुक्त थे जो हाल ही में एडीबी के उपाध्यक्ष बने गए हैं और इनके स्थान पर अब राजीव कुमार को चुनाव आयुक्त चुना गया है। इनका कार्यकाल पांच साल का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने कोरोना के खिलाफ पैंतीस सौ करोड़ रुपए भारत की सहायता की है? तो ये है जापान। जापान के द्वारा भारत की पैंतीस सौ करोड़ रुपए देकर सहायता की गई है कोरोना के दौरान। जैसा कि अभी हाल ही में हमने जाना है कि यहाँ के जो प्रधानमंत्री थे उन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया है और वो थे शिंजो अबे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग इंडेक्स के अनुसार दुनिया की सबसे अमीर महिला कौन है? तो ये है मैकेंजी स्कॉट। ब्लूमबर्ग के अनुसार दुनिया की सबसे अमीर महिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्र 2020 जल सेना युद्ध अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों अंडमान सागर में इंद्र 2020 जल सेना युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया है। दोस्तों जैसा कि आपको अभी हाल ही में मैंने बताया कापकाज 2020 से भारत ने बायकॉट किया है, लेकिन इंद्र 2020 जो भारत और रूस की संयुक्त जल सेना युद्ध अभ्यास है उसमें भारत ने हिस्सा लिया है और इसे अंडमान सागर में आयोजित कराया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष किस शहर में बनाया गया है? तो यह है दुर्गापुर। पश्चिम बंगाल की दुर्गापुर शहर में विश्व का सबसे बड़ा सौर वृक्ष बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्कृष्ट प्रबंधन के लिए 21वां राष्ट्रीय पुरस्कार किस हवाई अड्डे को दिया गया है? तो यह है हैदराबाद हवाई अड्डा। हैदराबाद हवाई अड्डे को उत्कृष्ट ऊर्जा प्रबंधन के लिए 21वां राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा हैदराबाद हवाई अड्डे को राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे के नाम से भी जाना जाता है। इसे ही 21वां राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है उत्कृष्ट ऊर्जा प्रबंधन के लिए। तो ये इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व नारियल दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों प्रत्येक 4 सितंबर को विश्व नारियल दिवस वर्ल्ड कोकोनट डे सेलिब्रेट किया जाता है। इस बार इसकी जो थीम है वह आपको याद रखना है, तो invest in coconut to save the world, इस बार इसकी थीम रखी गई है। दोस्तों आपको बता दें नारियल के उत्पादन में मध्य भारत में सबसे आगे है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोषण सप्ताह हाल ही में कब शुरू हुआ है? तो दोस्तों 1 से 7 सितंबर के बीच पोषण सप्ताह शुरू किया गया है। दोस्तों आपको बता दें यह पोषण सप्ताह प्रतिवर्ष 1 से 7 सितंबर के बीच ही मनाया जाता है, जिसकी शुरुआत 1982 में की गई थी। उचित आहार के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए पोषण सप्ताह की शुरुआत की गई थी और ये प्रत्येक वर्ष 1 से 7 सितंबर के बीच मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंसूर शाह औलिया का उर्स कहाँ शुरू हुआ है? तो यह उर्स ग्वालियर में शुरू हुआ है। दोस्तों मध्यप्रदेश के ग्वालियर में मंसूर शाह औलिया का उर्स मनाया जाता है। आपको बता दें यह सिंधिया राजवंश के कुलगुरु कहे जाते हैं। दोस्तों बात आई है ग्वालियर की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन और इसके कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है लोकेशन ग्वालियर जिले की। अब बात करते हैं ग्वालियर के कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की। तो पहला फैक्ट है, ग्वालियर को प्राचीन नाम में गोपचाल के नाम से जाना जाता था। तानसेन की नगरी, तानसेन का मकबरा और सास बहू का मंदिर ग्वालियर में ही स्थित है। मध्यप्रदेश राजस्व मुख्यालय और महालेखाकार मुख्यालय भी ग्वालियर में ही स्थित है। मोहम्मद गौस का मकबरा, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि ग्वालियर में ही स्थित है। राजा मानसिंह तोमर संगीत और कला विश्वविद्यालय की स्थापना भी ग्वालियर में ही की गई है। एशिया का प्रथम शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में ही स्थित बनाया गया था। विजय राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय 2008 में ग्वालियर में ही बनाई गई है। एनसीसी महिला प्रशिक्षण कॉलेज भी ग्वालियर में ही बनाया गया है। दोस्तों ग्वालियर के किले का निर्माण राजा सूर, सूरज सेन के द्वारा किया गया था। ग्वालियर के किले को किलों का रत्न जिब्राल्टर ऑफ फोर्ट कहा जाता है। सोन चिड़िया के संरक्षण के लिए घाटीगांव अभ्यारण्य भी ग्वालियर में ही बनाया गया है। तो दोस्तों ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे ग्वालियर के बारे में, आपको याद रखना है। एग्जाम में क्वेश्चन इन्हीं फैक्टों से बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कब शिक्षक दिवस मनाया गया है? तो प्रत्येक 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया जाता है। दोस्तों आपको बता दें इस दिन राष्ट्रपति शिक्षा में योगदान देने वाले शिक्षकों के लिए सम्मानित करते हैं और इस बार टोटल 47 शिक्षकों को चुना गया है, यानी 2020 में शिक्षक सम्मान के लिए 2020 में शिक्षक सम्मान के लिए कुल 47 शिक्षकों को चुना गया है और ये 5 सितंबर को अवार्ड दिए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में देशराज पटेरिया का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये बुंदेलखंड के एक महान गायक थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। आपको बता दें इनका 67 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। ये लोकगीत के महान गायक थे। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र द्वारा जारी बिजनेस रिफॉर्म एक्शन प्लान 2019 में अव्वल राज्य कौन सा रहा है? तो ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश इस लिस्ट में यानी state business reform action plan 2019 जिसे हम BARC list के नाम से जानते हैं और यह 2019 में आंध्र प्रदेश अव्वल राज्य बना है। दोस्तों बात करते हैं मध्यप्रदेश की, तो मध्यप्रदेश इस बार फोर्थ स्थान पर है, यानी चौथे स्थान पर मध्यप्रदेश है। वहीं बात की जाए केंद्र शासित प्रदेशों में तो दिल्ली पहले स्थान पर है केंद्र शासित प्रदेशों में। दोस्तों आपको बता दें 2019 में आंध्र प्रदेश इससे पहले भी 2018, 2017 और 2016 इन तीनों लिस्ट में पहले स्थान पर रहा है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे इस लिस्ट के बारे में, आपको याद रखना है।
अब बात आई है आंध्र प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके लोकेशन के बारे में बात करते हैं। दोस्तों ये लोकेशन आप आंध्र प्रदेश की देख पा रहे होंगे, ये है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की राजधानी हैदराबाद है और प्रस्तावित राजधानी अमरावती है। यहाँ के जो राज्यपाल हैं वह ई एस एल नरसिम्हा हैं और मुख्यमंत्री हैं चंद्रबाबू नायडू। इसकी स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी। राज्यसभा की कुल ग्यारह सीटें हैं और लोकसभा की कुल पच्चीस सीटें हैं आंध्र प्रदेश में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। दोस्तों दो हज़ार चौदह में तेलंगाना राज्य आंध्र प्रदेश से ही अलग करके बनाया गया था, तो आपको आंध्र प्रदेश के बारे में इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश से शिक्षक दिवस पर राष्ट्रपति द्वारा दिए जाने वाले राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार में किसे चुना गया है? तो ये है संजय कुमार। संजय कुमार को राष्ट्रपति द्वारा दिए जाने वाले राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार जो दो पाँच सितंबर को दिया जाता है राष्ट्रपति जी के द्वारा, उस अवार्ड के लिए मध्य प्रदेश से संजय कुमार को चुना गया है। और आपको बता दें ये संजय कुमार टीकमगढ़ में हाल ही में पदस्थ हैं, तो आपको इनके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है याद रखना है। और दो हज़ार बीस में राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार के लिए कुल सैंतालीस व्यक्तियों को चुना गया है। तो दोस्तों ये था हमारा अभी आज का वीडियो जिसमें हमने बात की एक से 10 सितंबर 2020 के करंट अफेयर के बारे में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो आप इसे लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और परिवारजन के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों ये वीडियो मोस्ट आईएमपी है आपके सभी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए, वहाँ पर पीडीएफ के अलावा और भी इंटरेस्टिंग मटेरियल, स्टडी से रिलेटेड मटेरियल आपको मिलता रहता है, तो जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। इसके अलावा आप अगर हमसे पर्सनली जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें इस आईडी पर मेल कर सकते हैं। मेरा नाम अनिल ठाकुर है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।